हेलो फ्रेंड्स, Maya Ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आपने खीर तो बहुत बार खाई होगी, लेकिन आज की खीर बहुत ही स्पेशल है, तो इसको जरूर वीडियो को एंड तक देखिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
आज हम समा के चावल की खीर बनाएँगे, एकदम रबड़ी जैसी खीर बनेगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने वन थर्ड कप समा के चावल लिए हैं। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। इनको Vrat वाले चावल बोल के आप ले सकते हैं। तो चावल को हम तीन से चार बार अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे। तो देख सकते हैं हमने चावल को चार बार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। अब पानी देखिए बिल्कुल भी गंदा नहीं, एकदम साफ पानी है। तो अब इसको हम कवर करके 10 मिनट के लिए रख देंगे और आगे की तैयारी कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने आधा लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। दूध में उबाल आ गया है। अब हम चावल देख लेते हैं। चावल भी थोड़े से फूल गए हैं, तो इसका हम पानी निकाल देंगे और चावल को हम दूध में डालेंगे। तो जब इस तरह से आप खीर बनाएँगे, खीर बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी, एकदम रबड़ी जैसी खीर बनेगी। ध्यान रखिएगा, खीर के लिए दूध हमें फुल क्रीम वाला लेना है, तभी ऐसा रिजल्ट आएगा। तो चावल को हमने डाल दिया है। फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और इसको हम बीच-बीच में चलाते जाएँगे और इसे हमें 10 मिनट तक पकाना है। इस खीर को आप Vrat में खा सकते हैं। तो अब ये हम रख देते हैं और इसको हम बीच-बीच में चला देंगे। दो दो तीन तीन मिनट बाद चला देंगे। ध्यान रखना है, नहीं तो ये तले में लग जाएगा तो फिर जले की महक आने लगेगी खीर में। अब पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, चावल मैश होने लगे हैं। तो अब इसमें हम चीनी डाल देंगे। चीनी डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, जैसी आप लाइक करते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा मीठा या थोड़ा सा कम। तो हमने चीनी डाल दी है। अब इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट पकने देंगे और फिर से हम एक बार देख लेते हैं। चावल अब बहुत अच्छे से मैश हो रहे हैं। ध्यान रखिएगा, चावल को अच्छे से पकाना है। बहुत अच्छे से जब मैश होने लगे तब इनमें हम इलायची पाउडर डाल देंगे। पाउडर को अच्छे से मिक्स कर दीजिए, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। चावल की खीर पकाने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन ये खीर बहुत जल्दी बन जाती है। सिर्फ 10 से 12 मिनट में बन के तैयार हो जाती है। खीर बन गई है तो अब हम इसको गैस से हटा लेंगे और इसके लिए एक तड़का तैयार करेंगे। तड़का हमें लहसुन मिर्ची का नहीं करना है, इसके लिए हम तड़का ड्राई फ्रूट का तैयार करेंगे। तो हमने एक चम्मच देसी घी लिया है। अब इसमें अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स ले लीजिए, काजू, किशमिश, बादाम, पिस्ता, जो भी आपको फ्रूट्स पसंद है वो ले लीजिए। तो इनको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे।
और देखिए, आप देख सकते हैं किशमिश कितने अच्छे से फूल गई हैं, कितनी देखने में सुंदर लगने लगी हैं। ड्राई फ्रूट्स फ्राई हो गए हैं तो अब इसको हम खीर में ऐड कर देंगे। थोड़े से हम ड्राई फ्रूट्स बचा लेंगे जिससे हम खीर को गार्निश करेंगे। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे। खीर बनकर तैयार है। तो अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इसी तरह की नई नई रेसिपी देखने के लिए Maya Ki Rasoi को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं।